एक बार फिर स्वागत है आपका अपनी स्वास्थ्य चर्चा health care में। विषय है किशोरों से संबंधित समस्याएं और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है DrJayant pandharikar. ब्रेक पर जाने से पहले DrJayant जी ने हमें आइडेंटिटी क्राइसिस यानी किशोर द्वारा स्वतः की पहचान स्थापित करने के विषय में हमें मार्गदर्शन किया था। मित्रों, इस समय में जो किशोर छटपटा रहा है खुद की पहचान स्थापित करने के लिए, तो ध्यान रखिए कि ये पूरे समाज में या अपने क्लास में, चाहे स्कूल हो या कॉलेज हो, ये अपनी एक अलग पहचान बनाना चाहता है और इस पहचान बनाने के लिए वो सकारात्मक रूप से या तो पढ़ाई में बहुत अच्छा होगा या स्पोर्ट्स में या डांस में या किसी कल्चरल इवेंट में बहुत अच्छा होगा। DrJayant जी ने कहा कि पालकों का कर्तव्य होता है कि इसे बढ़ाने में पूरी तरह सहयोग करें, लेकिन इसकी दूसरी बाजू है कि इसी भीड़ से अलग दिखने के लिए अगर किशोर कहीं लंबे बाल रखता है, कानों में बालियां पहनता है, बहुत बड़ी गाड़ी लेकर बहुत तेजी से चला रहा है, विशेषकर अपने विपरीत लिंगी मित्रों को, कि लड़का हो तो लड़की को इम्प्रेस करने के लिए या लड़कियां लड़कों को इम्प्रेस करने के लिए, या बहुत ही महंगे कपड़ों को या बहुत बड़ी फोर व्हीलर गाड़ी लेके अगर चलता है, यहाँ पालकों का कर्तव्य बनता है कि जिस पैसों की उन्होंने अपने किशोर के लिए व्यवस्था कर रखी है, कहीं उसका दुरुपयोग तो नहीं हो रहा है। इसी तौर पर दूसरे लोगों को इम्प्रेस करने के, अपनी जगह बनाने के लिए किशोर कई बार अपने मार्ग से भटक जाते हैं और स्मोकिंग यानी धूम्रपान, ड्रिंक्स यानी मद्यपान और कभी-कभी मादक पदार्थ यानी ड्रग्स, इनका सेवन करने लगते हैं। हो सकता है कि उन्हें खुद भी पता हो कि ये उनके लिए नुकसानदायक है, लेकिन अपने एक विशिष्ट पहचान के लिए वो इन चीज़ों का अवलंबन कर सकते हैं। एक स्थापित तथ्य के आधार पर ऐसा माना गया है कि जितने चेन स्मोकर हैं जो एक सरीखी बीड़ी या सिगरेट पीते हैं, उन्होंने पहली बीड़ी या सिगरेट उम्र के 18 वर्ष के पहले शुरू की। लेकिन दूसरी अच्छी बात यह है कि अगर कोई इस वृत्ति पर 20 वर्ष तक नियंत्रण रखता है तो बहुत कम संभावना है कि आगे जाकर वो बीड़ी या सिगरेट पिएगा, स्मोकर बनेगा। मित्रों, इस कार्यक्रम के माध्यम से हम चाहते हैं कि इस विषय में समुचित जागरूकता हो, जिससे पालक और पाल्य यानी उनके बच्चों के बीच जहां कहीं एक तनाव, अनावश्यक तनाव की स्थिति निर्माण हो रही है, वह दूर हो। इस विषय में अगर आपके भी कोई सुझाव हो, कोई प्रश्न हो, कोई जिज्ञासा हो, उनका सहर्ष स्वागत है।
डॉक्टर जयंत जी आगे बढ़ते हैं और ये जो उम्र है, जब इतनी उथल पुथल वाली उम्र है, इतनी घटनाक्रम चल रही है, उनके मन में बहुत सारे विचार आ रहे हैं, कहीं सही भी आ सकते हैं, गलत भी आ सकते हैं, तरह तरह से उनको इनपुट मिल रहा है, चाहे मित्र वर्ग से मिल रहा हो, चाहे चैनल के माध्यम से मिल रहा हो, उनके खुद के अंदरूनी जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, बाहर के प्रॉब्लम आ रहे हैं, इस बीच में कभी-कभी वो अपने आप को असहाय, लाचार और मजबूर अनुभव करता है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है,
इन कुछ घटनाओं को लेकर वो कभी-कभी अवसाद यानी डिप्रेशन का शिकार हो सकता है।
बहुत बार होते हैं।
इसके बारे में आपका क्या मार्गदर्शन होगा?
मैं आपको ये बताना चाहूँगा सर सतीश जी कि डिप्रेशन खास तौर पे सिर्फ बीमारी के नाम से हम इसको देख नहीं सकते, इसे एक बिहेवियरल डिसऑर्डर का एक प्रकार हम बोल सकते हैं, खास तौर पे किशोरावस्था में। जो डिप्रेशन बड़ों में होता है और ये जो डिप्रेशन किशोरावस्था में होता है थोड़ा सा अलग होता है, क्योंकि इसमें खास तौर पे ये बिहेवियरल डिसऑर्डर होते हैं। आजकल आप, आपने अभी अभी बताया कि बच्चों के ऊपर बहुत सारा तान तनाव है। वो चाहते हैं कि मैं एकेडमिक्स में भी अच्छा रहूँ, मैं खेलकूद में अच्छा रहूँ, मेरे दोस्त अच्छे रहे, मेरे कपड़े अच्छे रहे, सब कुछ अच्छे रहे। और ये संभव नहीं कि हर चीज़ में वो नंबर वन रहे। खास तौर पे जब माता-पिता का प्रेशर रहता है कि नहीं भाई हमने तुम आपको इतना ट्यूशन्स दिया, सब कुछ दिया, आपने अच्छे मार्क्स बनाना चाहिए, आपने नंबर वन रहना चाहिए। इसी प्रकार से जो सारे बहुत सारे जो तनाव रहते हैं, खास तौर पे पीयर प्रेशर से भी जो तनाव रहते हैं, उसके कारण बच्चों में डिप्रेशन आता है, इस उम्र में डिप्रेशन आता है। फिर उसके जो लक्षण होते हैं कि बच्चों का घर में ध्यान नहीं रहना, माता-पिता से, घर के बाकी सदस्यों से बात नहीं करना, अपने रूम में जाकर अंदर से कुड़ी लगाकर बस बैठे रहना है, कंटिन्यूस मोबाइल पे रहना है या मोबाइल की तरफ देखना भी नहीं है, हर बार बोलना कि मुझे भूख नहीं है, मैं खाना नहीं खाऊंगा, बाद में खा लूंगा, आप खा लो, अकेला रहना वो चाहता है। जो कॉमन फ्रेंड्स है उनसे भी वो बात नहीं करना चाहता है, जिससे वो अपना समझता है उनसे भी वो कोई चीज़ बताना नहीं चाहता है। इस प्रकार के कॉमन लक्षण होते हैं।
मित्रों, जिस तरह से डॉक्टर जयंत जी जिन लक्षणों का उल्लेख कर रहे हैं उसे बड़े ध्यान से आप सुनिए और समझिए। देखिए कि कहीं अपना बच्चा इन लक्षणों का शिकार तो नहीं है, और अगर इसमें कहीं भी कोई लक्षण आप पाते हैं तो निश्चित तौर से आप अपने विशेषज्ञ की सलाह लीजिए। डिप्रेशन डॉक्टर जयंत जी कर रहे हैं कोई बीमारी नहीं है, और हम में से भी बहुत सारे लोग अपनी उम्र के किसी न किसी दौर में इस अवस्था से हम लोग गुजरे हैं कि जब कोई बात हमारी पसंद की नहीं होती है उस समय कहीं मन में एक डिप्रेशन आता है, भले ही कुछ देर के लिए हो, लेकिन अगर ये लंबे समय तक हो और हमारी दैनंदिन जीवनचर्या को प्रभावित कर रहा हो तो, तो यहाँ पर उपचार की जरूरत पड़ सकती है। आप ध्यान रखिए कि अगर बच्चा आपका या तो बहुत देर सो रहा हो या बहुत देर तक उसको नींद नहीं आ रही हो, उसके खाने की जो बहुत सारी पसंद की चीज़ें थी अब वो उसे नापसंद होने लगी हो। जिन लोगों से वो कोई बात नहीं करता उससे ज़्यादा बात करने लगा हो। जैन जी कह रहे हैं कि जो उनके पसंद के फ्रेंड्स हैं उनसे बात नहीं करता हो। तो ये कुछ एक ऐसे लक्षण हैं कि जो हमें इशारा कर रहे हैं कि कहीं कुछ तो गलत चल रहा है, सब तरह से ठीक नहीं है। डॉक्टर जैन जी, इन सब लक्षणों का, डिप्रेशन का आप कारण क्या मानते हैं?
इसका कारण तो यही है कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस पेरेंट्स की तरफ से है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस टीचर्स की तरफ से है, क्योंकि जो क्लास में बच्चा जाता है वो टीचर चाहते हैं कि नहीं मेरा बच्चा, मेरा स्टूडेंट अच्छा आना चाहिए। और पीयर प्रेशर सबसे ज़्यादा इसमें कारण रहता है कि बहुत से बार अपने बाकी मित्रों से, उनके एक्सपेक्टेशन से वो ये बच्चा कोप अप नहीं कर पाता है, फिर उसमें एक प्रकार का एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाता है कि नहीं मैं कर नहीं पा रहा हूँ, और वो अपने मन में ही अंदर ही अंदर कुड़ते जाता है और अपने आप को कोसते रहता है कि क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं, मैं, मेरे में कुछ कमी है, मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा हूँ, हमेशा खुद को अपने आप को कोसते रहता है। तो ये सबसे बहुत महत्वपूर्ण कारण इस डिप्रेशन का है।
और इसमें आप पालकों का रोल कहाँ तक मानते हैं?
हाँ, मैं ये बताना चाहूँगा कि पालकों ने हमारा बच्चा क्या कर रहा है, उसका मूड स्विंग्स कैसे है, वो किसके फ्रेंड सर्कल कैसा है, उसको जान लेना चाहिए। उसके ऊपर स्पाइंग, मैंने तो हम क्या कह सकते हैं उसको कि भाई जासूसी कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है, लेकिन उनके फ्रेंड से भी हमने बात करना चाहिए और फ्रेंडली मूड में बात करना चाहिए, ना कि जासूसी के रूप में, ताकि हमारे बच्चे को पता चले कि नहीं भाई हमारे तरफ कोई देख रहा है।
जासूसी की
और तुरंत अगर कैसे भी कभी भी ये लक्षण दिखते हैं, पेरेंट्स ने तुरंत ये पिकअप करना चाहिए और फिर से एक बार साथ में बैठना चाहिए, बेटा आपको क्या प्रॉब्लम है, कहीं स्कूल में प्रॉब्लम है, आपको ट्यूशन में प्रॉब्लम है, कोई फ्रेंड से आपका झगड़ा हुआ है, कोई आपकी अच्छी फ्रेंड से आपकी दुश्मनी हो गई है, ये सब चीज़ें उनके साथ डिस्कस करना चाहिए। और मैं कहूँगा कि ये 70 टू 80% टाइम इसमें आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बच्चा जो है किशोरावस्था में बता देगा कि नहीं मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ है, वो मेरा अच्छा अच्छा दोस्त था लेकिन आजकल मेरे से बात नहीं कर रहा है। ठीक है, आप तुरंत जाकर उस बच्चे से बात कर सकते हो, दोनों को एक साथ में ला सकते हैं, भाई क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। कुछ छोटे मोटे चीज़ें रहती है वो डेफिनेटली पेरेंट्स सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं कहूँगा कि 70 से 80% कारण ये हम पेरेंट्स अगर उसमें इन्वॉल्व हो जाए तो डेफिनेटली सॉल्व कर सकते हैं।
दर्शकों, डॉक्टर जैन जी का कहना है कि बहुत सारी समस्या अपनी स्वनिर्मित है। किशोर ये जो अवस्था होती है अपने आप में एक तनावपूर्ण अवस्था है, क्योंकि इस समय में जिस तरह शरीर में हार्मोन्स आ रहे हैं, शारीरिक अवस्थाएं बदल रही, किशोर अपने आप को तनावग्रस्त महसूस कर रहा है। इसी समय में वह 10वीं या 12वीं के डॉक्टर जैन जी के अनुसार एक टर्निंग पॉइंट से निकल रहा है, तो उसकी जो खुद के ऊपर जिम्मेदारी है, परिवार के प्रति, समाज के प्रति, वह अतिरिक्त तनाव उसके ऊपर ला रहा है।
पालकों का बार बार ये चेताना कि हमने तुम्हारे ऊपर इतना पैसा खर्च किया तो तुमसे हमें इस तरह के परिणाम की उम्मीद है, और एक तनाव का कारण बनता है। एक बात ध्यान रखिए कि इस समय में हर किशोर, लड़का हो तो लड़की को इम्प्रेस करने की कोशिश करता है और लड़कियां लड़कों को, तो इस समय अपनी शारीरिक संरचना को लेकर भी उनके मन में कई बार तनाव आ जाता है, चाहे वो अपनी हाइट से हो या कलर से हो या नॉर्मल तौर से जो चेहरे पर पिंपल्स या मुहासे आ रहे हो उनको लेकर हो। डॉक्टर जैन जी ने कहा कि मान लीजिए अगर उसके फ्रेंड सर्कल में किसी के पास बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, महंगे कपड़े हैं, ब्रांडेड जूते हैं और वो इस तरह से उसको कोप अप नहीं कर पा रहा हो तो उसे अपने आप में एक हीन भावना महसूस होती है और अपने आप को तनावग्रस्त महसूस करता है। बदलते परिवेश में जहां पर डांस के नाम पर प्रभुदेवा हमारा आइकॉन है, क्रिकेट के नाम पर हम सचिन तेंदुलकर को भगवान मानते हैं और हमारी शैक्षणिक योग्यता हमारे अंकों के आधार पर निर्धारित होती है, तो ये सभी चीज़ें हम एक अकेले बच्चे से इसकी उम्मीद रखते हैं और हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा इन सब चीज़ों में सर्वश्रेष्ठ साबित हो। ये लगभग असंभव बात है। हमें अपने बच्चे की योग्यता और उसकी क्षमता को देखकर उससे उम्मीद रखनी चाहिए और ये चीज़ उसे बतानी चाहिए। समस्या के समाधान के रूप में इसका सबसे बड़ा कारण है कि हम पालक अपने बच्चों को कितना समय दे पाते हैं, न कि कितना पैसा उनको दे रहे हैं। हम उनके साथ बैठकर उनकी समस्या को समझें, पूरी तरह से सुन लें और समस्या समाधान इस तरह से निकाले कि किशोर ने समझा कि समस्या खुद ही उसको सॉल्व कर रहा है, इससे उसका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा खुद के अंदर में, पालकों के अंदर में। डॉक्टर जैन जी का कहना है कि बहुत छोटी छोटी सी बातें होती है जो उसके लिए तनाव का कारण बनती है, जो हम लोग समझते हैं कि बहुत बड़ी बात नहीं है। मसलन उसके किसी जिगरी दोस्त से उसका किसी तरह का मनमुटाव या झगड़ा। ध्यान रखिए, यह उम्र बहुत सेंसिटिव, संवेदनशील है। इस समय में अपने एक निकट के फ्रेंड का कुछ समय तक नहीं बोलना या उसकी उपेक्षा या उसका निगलेक्ट करना इनके लिए तनाव का कारण बन सकता है, भले ही वह बेबुनियाद हो। इस समय में पालकों का मार्गदर्शन उसके लिए बहुत जरूरी होता है। और उसकी दूसरी बाजू इस तरह से है कि अगर ये मार्गदर्शन पालकों की तरफ से नहीं मिलकर उसे किसी दूसरे तौर से मिल रहा है, बच्चा पूरी तरह से उस दूसरे व्यक्ति से अटैच हो जाएगा। उम्र के इस पड़ाव में एक एक पड़ाव आता है जब पालकों से उसका विलगीकरण होता है, पेरेंटल डिटैचमेंट होता है। और यही प्यार और स्नेह जो उसे घर से मिलना चाहिए, अगर किसी बाहरी व्यक्ति से मिलता है, निश्चित तौर से आपका बच्चा किसी दूसरे के हाथों में चले गया, जो ना आप चाहते हैं और ना हम बच्चों के डॉक्टर चाहते हैं।
मित्रों, सभी से एक नम्र निवेदन है कि हम अपने बच्चों को पूरी तरह समझें, चाहे उसने कोई गलत किया हो, हाथ उठाने की बात बहुत दूर है, उसे जोर से बात न करें। जहां गलत कर रहा है आप उसे एकांत में अकेले में समझाइए, लेकिन अगर उसने कोई बहुत अच्छा काम किया, प्रशंसनीय काम किया, इसकी तारीफ सभी लोगों के सामने कीजिए। इस कार्यक्रम के माध्यम से हम बार-बार कहते हैं कि हम सभी के मन में एक ईगो अहम होता है, किशोरों के मन में ईगो ज़्यादा सेंसिटिव होता है। जो पॉजिटिव ईगो है हमारा कर्तव्य बनता है उसको हम फुलाएं, और जहां अगर कहीं नेगेटिविटी हो रही है हम पालकों का कर्तव्य कि इसे हम दूर करें। डॉक्टर जैन जी, ऐसे ये जो डिप्रेशन वाला काम है, ऐसे कौन से बच्चे होते हैं, ऐसी कौन सी फैमिलीज होती हैं कि जिसमें इसका प्रमाण ज़्यादा होता है?
बहुत सही सवाल पूछा है सतीश जी आपने। खास तौर पे जिस फैमिली में कपल कॉन्फ्लिक्ट होता है, कहने का मतलब माता पिता में कॉन्फ्लिक्ट है, घर में झगड़े होते हो, सास बहू में हो, मीन्स माता के, मीन्स माता में और दादी में, ऐसे घरों में डेफिनेटली ये प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं। बच्चा समझ नहीं पाता कि क्यों झगड़े हो रहे हैं, वो नहीं चाहता कि इस प्रकार का डिस्टर्बेंस घर में रहे, लेकिन होते रहते। अगर कोई लो इकोनॉमिक स्टेटस है, कोई घर में बहुत ही पुअर है, वहाँ पर माँ बाप ध्यान ही नहीं दे रहे बच्चे की तरफ, या एक आधा बहुत हाई एफ्लुएंट फैमिलीज है जहाँ पर माँ बाप बिल्कुल बाहर ही रहते हैं, पिताजी कोई क्लब में रहते हैं, माँ कोई किटी क्लब में रहती है, तो ऐसी जगह पर इन बच्चों में स्ट्रेस, तनाव बहुत ज़्यादा रहता है। बहुत से बार ऐसा होता है कि बच्चा एक आधा अचीवमेंट करता है, एक आधे स्कूल के टेस्ट में वो फर्स्ट आ जाता है और वो चाहता है कि मैं घर जाकर किसको बताऊं, माँ बाप को बताऊं, और माता पिता ने उसको अच्छे से उसको welcome किया तो वो बहुत अच्छा उसे लगता है। लेकिन अगर वो घर पहुंचता है और घर में तनावपूर्ण वातावरण है, माता पिता दो डायरेक्शन में अपने मुंह करके बैठे हैं या घर में कोई है ही नहीं, तो बच्चा बताए तो किसको बताए? वो चाहता है कि जैसे आपने अभी अभी बताया कि इस उम्र में बच्चा चाहता है कि उसको एप्रिसिएशन मिले, उसकी प्रशंसा हो, अच्छे काम के लिए उसको अगर कोई उसको बूस्टअप देता है तो डेफिनेटली उसके लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आ सकता है और एक अच्छा इंसान वो आगे जाकर बन सकता है। तो यही मैं कहूँगा कि माता-पिता ने उसकी तरफ ध्यान देना चाहिए, हर छोटी-छोटी चीज़ में उसके ध्यान देना चाहिए। मैं यहीं से एक एडवाइस सभी माता-पिता को दूंगा।
मित्रों, डॉक्टर जयंत जी जिस तरह से कह रहे हैं कि हमारा पारिवारिक वातावरण बच्चे के मनोविज्ञान पर जिस तरह से असर डालता है, उसी तरह से अगर वो अच्छा हो तो निश्चित तौर से इसके सकारात्मक परिणाम होंगे, और अगर आपके कोई झगड़े, वाद और विवाद हैं तो आप कोशिश करें कि बच्चे सामने जाहिर ना हो, क्योंकि भले आप उसे छोटा समझ हो, पर ये छोटा बच्चा भी बिना देखे बिना सुने इन सब चीज़ों को ग्रहण कर रहा है और यही चीज़ें आप उसके अंदर में ये वृत्ति निर्माण कर रहे हो।
आपके आपसी विवाद का बच्चे के मनोविज्ञान पर नेगेटिव असर पड़ रहा है, नकारात्मक उसका असर हो रहा है। और जिस तरह से जयंत जी ने कहा कि अगर वह अपनी नेगेटिव फीलिंग शेयर करना चाहता हो, चाहता कि अपनी पॉजिटिव फीलिंग भी शेयर करें, और अगर घर में इस चीज़ को शेयर करने वाला कोई नहीं, उसकी तारीफ करने वाला कोई नहीं है, निश्चित तौर से अपने आप को अकेला महसूस करता है, उपेक्षित महसूस करता है और उसमें एक नेगेटिव भावना निर्माण होती है। डॉक्टर जयंत जी, चर्चा के हम लोग अंतिम पड़ाव पर है और इस समय में जिस तरह से वो किशोर होते हैं, इनकी मनस्थिति नाजुक होती है, खुद का निर्णय पूरी तरह से लेने में वो सक्षम नहीं होते हैं, डिसीजन पावर, इस विषय में आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि पूरी तरह से जो पेरेंट्स होते हैं उन्होंने अपने बच्चे के बारे में पहले जान लेना चाहिए वो क्या चाहता है, उसके लाइकिंग्स क्या है, उसके डिसलाइक्स क्या है। अगर थोड़ा सा भी गलत ट्रैक पर वो जा रहा है तो हमारे पेरेंट्स ने उनको बताना चाहिए, अक्रॉस the table बैठाना चाहिए और एक प्यार से उसको समझाना चाहिए कि भाई आपकी ये गलत स्टेप है, आपने ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए। जैसे आपने बताया कि अभी इस अवस्था में अपोजिट सेक्स अट्रैक्शन होता ही है, तो पेरेंट्स ने बताना चाहिए कि भाई ये अट्रैक्शन है, अट्रैक्शन, प्रेम और फ्रेंडशिप, ये तीनों चीजें एक ट्रायंगल है और बहुत बड़ी गलती इस उम्र में तीनों चीजों को मिक्स करने में होती है, जिसके हम कहते हैं कि प्रेम, आकर्षण और मैत्री, ये तीनों चीजें का एक ट्रायंगल होता है। मैक्सिमम बच्चे इस ट्रायंगल में फंस जाते हैं, तीनों चीजों का महत्व उन्हें पता नहीं होता है, उसका अर्थ उन्हें पता नहीं होता है कि प्रेम, प्रेम के बाद में शादी, शादी के बाद में और क्या होने वाला है, ये सब सारी चीजें उसके कॉन्सिक्वेंसेस उनको आज पता नहीं है, क्योंकि उनके मन में केवल अट्रैक्शन ही होता है। तो इस चीजों का जो ज्ञान रहता है माँ बाप ने अपने बच्चों को देना चाहिए। मैं कहूँगा कि जैसे हमने सेक्सुअल लाइफ के बारे में, इनको सेक्स, सेक्स के बारे में भी थोड़ा सा माता पिता ने कॉन्फिडेंस में लेकर बताना चाहिए कि ये राइट है, ये रॉन्ग है, कौन सी उम्र में क्या चीज़ होना चाहिए उनको बताना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट, फिर से मैं दोहराता हूँ कि पालकों ने मैक्सिमम टाइम हमारे बच्चों के साथ में रहना चाहिए, ना कि उनको भौतिक चीज़ें देना चाहिए कि भाई मोबाइल ले ले, ये कर ले, वो कर ले, इंटरनेट ले ले, जो चाहिए वो ले ले, लेकिन टाइम मत मांग, ये नहीं होना चाहिए। हमारे पेरेंट्स ने जो माता पिता होता होने होते हैं, उन्होंने अपने किशोरावस्था वाले बच्चे को अपना फ्रेंड्स समझना चाहिए, क्लोजेस्ट फ्रेंड समझना चाहिए। जैसे हमारे इसमें कहा होता है कि भाई अगर बच्चा बड़ा होता है, वो पिताजी के पैर में उसका मीन्स जूते में उसका पैर जा रहा है, इसका मतलब वो अब बड़ा हो गया है। बिल्कुल बहुत सही कहा है और उसको अपने फ्रेंड ही मानना चाहिए। मैं ऐसा यही सबको बताऊंगा कि उसको आ, आ, हर माता पिता ने फ्रेंड मानकर उसके साथ में संवाद रखना चाहिए। सतीश जी, आपको मैं बताना चाहूँगा, हमारे दर्शकों को मैं बताना चाहूँगा कि 2010 में आ, हमारे आईएपी ने यानी बाल रोग तज्ञ संगठन अमरावती में एक बढ़िया सा बुक निकाला है जिसका नाम है हिंदोळा तारुण्याचा। ये मराठी में ये बुक है जिसमें एडोलेसेंस के ऊपर, उनके बहुत सारे प्रॉब्लम्स के ऊपर हमने हमारे जो विशेषज्ञ है उन्होंने मार्गदर्शन किया है। इसका विमोचन तत्कालीन राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभाताई पाटिल इन्होंने किया है और हमने ये ब्रेली में भी उसको लिखा है और पूरे भारत भर में जितने भी ब्लाइंड स्कूल्स हैं उनको हमने ये आ, उनके लाइब्रेरी में हमने भेजा है। तो मैं चाहूँगा कि सभी पालकों ने अपने किशोरावस्था अवस्था के बच्चों के लिए इस प्रकार की जो टेक्निकल मीन्स साइंटिफिक नॉलेज होता है उसका ज्ञान लेना चाहिए, वो पढ़ना चाहिए, अपने डॉक्टरों से सलाह मशवरत करना चाहिए। और किशोरावस्था ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक फिजियोलॉजिकल स्टेज है, उसको जानकर हमारे बच्चों को समझाना चाहिए।
निश्चित तौर से एक अभिनंदनीय कार्य है ये। मित्रों, आज एक बहुत ही सार्थक चर्चा किशोरावस्था, जिस उम्र में जो समस्याएं होती, समस्याओं से बल्कि कहना चाहिए कि जो परिवर्तन होते हैं, उस पर Dr.jayant pandharikar का हमें एक दिलचस्प मार्गदर्शन हासिल हुआ। जो कुछ मुख्य मुद्दे उभर के आए हैं वो इस तरह से हैं कि इस उम्र में होने वाले शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक परिवर्तनों के अलावा मनोवैज्ञानिक परिवर्तन बहुत ज़्यादा होते हैं। इस उम्र में किशोर को सही मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है और कोशिश करें कि ये मार्गदर्शन घर से ही मिले बजाय किसी बाहरी व्यक्ति के। पालकों को चाहिए कि इन परिवर्तनों के बारे में वे स्वयं उचित जानकारी रखें और अपने बच्चे में होने वाले इस परिवर्तन को पूरी तरह से अनुभव करें। कोशिश करें कि अगर बच्चा कहीं गलत कर रहा है तो हमारा ये फर्ज बनता है कि हम उसे सही करें, लेकिन अगर कहीं कोई अच्छी चीज़ हो रही हो तो उसकी हम खुल के तारीफ करें। मित्रों, कार्यक्रम आपका अपना है। इस विषय में आपके सुझाव और विचार, इनका हमेशा से हमें इंतज़ार रहा है। आप अपने सुझाव और प्रतिक्रिया स्क्रीन पे दर्शाए नंबर के साथ हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बदलते युग में जब हर के पास में अपना अपना मोबाइल हुआ है तो स्क्रीन पे दिखाए मोबाइल नंबर पर आप या तो हमें मैसेज कर सकते हैं या हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारी हमेशा से शुभकामना रही है कि आपका आने वाला कल आज से अधिक स्वास्थ्यवर्धक और मंगलमय हो। अगले हफ्ते एक नए विशेषज्ञ के साथ एक नए विषय पर आपसे फिर मुलाकात होगी और तब तक आपसे इजाज़त लेते हैं। और Dr.jayant जी, स्टूडियो में आकर आपने एक बहुत ही रोचक विषय पर एक बहुत ही दिलचस्प तरीके से हमारे दर्शकों का जो मार्गदर्शन किए उसके लिए हम आपके दिल से शुक्रगुजार हैं।
Thank you, thank you.
धन्यवाद, नमस्कार।